डिविडेंड स्टॉक बीपीसीएल कर सकती है डिविडेंड का ऐलान 29 नवंबर को होगी बोर्ड की बैठक। बीपीसीएल ने एक रेगुलेटरी फाइलिंग में कहा, आपको सूचित किया जाता है कि कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की बैठक बुधवार 29 नवंबर 2023 को होने वाली है। इस बैठक में वित्तीय वर्ष 2023 से 24 के लिए अंतरिम डिविडेंड और रिकॉर्ड डेट तय करने के प्रस्ताव पर विचार किया जाएगा। सरकारी तेल company Bharat petroleum corporation limited जल्द ही अपने शेयरधारकों के लिए डिविडेंड का ऐलान कर सकती है। कंपनी ने आज 21 नवंबर को यह जानकारी दी। कंपनी ने कहा कि 29 नवंबर को वित्तीय वर्ष 2023 से 24 के लिए अंतरिम डिविडेंड घोषित करने के प्रस्ताव पर विचार किया जाएगा। बीएसई पर बीपीसीएल के शेयर तीन रुपये पचासी पैसे या शून्य दशमलव नौ आठ फीसदी की गिरावट के साथ तीन सौ अट्ठासी दशमलव एक शून्य रुपये के भाव पर बंद हुए। कंपनी का बयान बीपीसीएल ने एक रेगुलेटरी फाइलिंग में कहा, आपको सूचित किया जाता है कि कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की बैठक बुधवार 29 नवंबर 2023 को होने वाली है। इस बैठक में वित्तीय वर्ष 2023 से 24 के लिए अंतरिम डिविडेंड और रिकॉर्ड डेट तय करने के प्रस्ताव पर विचार किया जाएगा। कैसे रहे तिमाही नतीजे? एफ वाई तेईस की दूसरी तिमाही में बीपीसीएल ने आठ हजार दो सौ तैंतालीस रुपये पचपन पैसे करोड़ का कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट दर्ज किया, जबकि एक साल पहले इसी अवधि में तीन सौ अड़तीस दशमलव चार नौ करोड़ रुपए का घाटा हुआ था। मौजूदा वित्त वर्ष की दूसरी तिमाही में डाउनस्ट्रीम ऑयल रिफाइनिंग और मार्केटिंग बिजनेस से प्री टैक्स अर्निंग ग्यारह हजार दो सौ तिरासी रुपये उनतीस पैसे करोड़ रही, जबकि पिछले वर्ष की समान अवधि में एक सौ तेईस रुपये सत्रह पैसे करोड़ का घाटा हुआ था। तेल की कम कीमतों के कारण जुलाई से सितंबर में रेवेन्यू पिछले साल के एक दशमलव दो आठ लाख रुपए करोड़ से गिरकर सोलह लाख रुपए करोड़ हो गया। बीपीसीएल ने कहा कि अप्रैल से सितंबर 2023 में प्रत्येक बैरल कच्चे तेल को ईंधन में बदलने पर उसने पंद्रह दशमलव चार दो डॉलर कमाए, जबकि पिछले साल की इसी अवधि में ग्रॉस रिफाइनिंग मार्जिन बाईस दशमलव तीन शून्य डॉलर था।